हाथियों के जुंड की एक सामाजिक सनरचना होती है इस एपिसोड में हम हाथियों के समाज की आकरशक दुनिया और उनके जुंडों के भीतर उनके संपर्क और संचार के जटिल तरीकों को उजागर करेंगे यदि आप भी हमारी तरह पशु सामराज्य के आश्चरियों में रुची रखते हैं तो अधिक मनोरम बन्य जीवन कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए अब शुरू करते हैं हाथी अत्यधिक सामाजिक प्राणी है क्या आप जानते हैं हाथी अत्यधिक सामाजिक प्राणी है और उनके जुन्ड आपस में घनिष्ट रूप से जुड़ी हुई पारिवारे की काया होती है मुख्य हाथीनी जो अकसर सबसे बुजोर्ग और बुद्धिमान हाथीनी होती है इन जुन्डों को नियंत्रित करती है यह मात्रिस अत्तात्मक समाज पूरे जुन्ड के अस्तित्व और सम्रिद्धी को सुनिष्चित करता है युवा हाथीनी अपने अनुभवी नेता हाथीनी से आवश्य कोशल सीखती है और समू के भीतर बनने वाले बंधन एक्ता और सहयोग की भावना को बढ़ावा देती है उलेखनिय रूप से यह जुन्ड भावनात्मक बुद्धिमत्ता प्रदर्शित कर सकते हैं संकट या उत्सव के समय में एक दूसरे का समर्थन करते हैं और सांथ्वना दे सकते हैं एक सामज जसे पोर्ण और सहानुभूति पोर्ण समुदाय बना सकते हैं हाथियों का एक विशेश आर्ट ओफ कम्यूनिकेशन होता है वे तुरही बजाना, गडगड़ाहट और गरजना सहित स्वरों की एक विस्त्रिच श्रिंखला का उपयोग करते हैं जो विशाल दूरी तै कर सकते हैं ये ध्वनिया शिकारियों की उपस्थिती या जल्स रोतों की खोज के बारे में जुन्ट को सचेट करने के लिए संकेतों के रूप में काम करती हैं इसके अतिरिक्त हाथी इंफ्रसाउन नामक कम फ्रीक्वेंसी वाले कमपन उत्पन कर सकते हैं जो मनुश्यों के सुनने के लिए बहुत कम होते हैं ये इंफ्रसाउन जमीन के माध्यम से यात्रा करते हैं जिससे हाथियों को घने जंगलों में भी लंबी दूरी तक एक दूसरे के साथ संबाद करने की ख्शमता मिलती हैं इन स्वरों और कमपनों को सुनकर और प्रतिक्रिया देकर हाथी जुन्ट के भीतर मजबूत संबंद और समन्वें बनाये रखते हैं भावनाओं का जाल हाथियों में भावनाओं को व्यक्त करने और समझने की अद्भुत ख्शमता होती है जो उनके जटल सामाजिक बंधनों को बनाये रखने के लिए महत्वपूर्ण है शारीरिक भाशा और स्वरों के सयोजन के माध्यम से वे गहन भावनात्मक बुद्धिमत्ता का प्रदर्शन करते हुए खुशी, दुख, भाए और सहान भूती व्यक्त करते हैं उदाहरन के लिए एकसाइटमेंट के क्षणों के दोरान हाथी अपने कान फड़फड़ा सकते हैं खुशी से तुरही बजा सकते हैं और ट्लेफुल इशारे कर सकते हैं इसके विप्रीत, दुख के समय में वे गंभीर और शोप्पूर्ण आचरन प्रदर्शित करते हैं अकसर जुंड मृत सदस्य के पास चुपचाप खड़े रहते हैं ये भावनात्मक जाल सुमिश्चित करता है कि हाथी एक दूसरे की जरूरतों के प्रती अभ्यस्त रहें और समूह के भीतर साहचर्य और समर्थन की गहरी भावना को बढ़ावा दें सीमाओं से परे संचार दिल्चस्प बात यह है कि हाथियों में ना केवल अपने जुंड के भीतर बल्कि दूर के समूहों के साथ भी संबाद करने की ख्षमता होती है शोतकर्ताओं ने देखा है कि जब एक जुंड दूसरे जुंड का सामना करता है तो वे अभिवादन समारों में शामिल होते हैं इस मुटभेड में एक दूसरे की उपस्थिती को स्विकार करने और शांती पूर्वक सह अस्तित्म को स्विकार करने के तरीके के रूप में तुरही बजाना, गड़गडाहट और स्पर्ष इशारों का आदान प्रदान शामिल है पीडियों तक ज्यान साजा करना हाथियों के ज्युंट के सबसे असाधारन पहलूँ में से एक है ग्यान का एक पीडी से दूसरी पीडी तक स्थानांतरण नेता हथिनी, संचित ग्यान का भंडार होने के नाते, युवा हाथियों को आवश्यक जीवित रहने के कौशल और व्यवहार प्रदान करती है सुखे के दौरान जल्स रोतों को खोजने से लेकर खात्य पौधों की पहचान करने तक ये शिक्षाय जुंट के लचीलेपन और बदलते परिवेश के अनुपूर होने के लिए महत्वपोर्ण है अपने ज्यान को सन्रक्षित और प्रसारित करके हाथी यह सुनिश्चित करते हैं कि उनकी परंपराएं और विशेश अग्यता कायम रहें जिससे प्रत्येक पीडी अपनी प्राकृतिक दुनिया की चुनौतियों से निपटने के लिए बहतर धंक से सुसज्जित हो सके इन शांदार प्राणियों के जटल जीवन की एक जलक पेश करते हैं यदि आप भी इन अविश्वस्निय तत्यों से उतने ही आश्चरे चकेत हैं जितने हम थे तो अधिक मनोरम वन्यजीव कॉंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे आएए पशु सामराज्जी के आश्चरियों की खोज करते हुए और हमारे ग्रह के विविद और असाधारन निवासियों के लिए गहरी सराहना को बढ़ावा देते हुए एक साथ अपनी यात्रा जारी रखें आपको इन में से कौन सा तथ्य इंट्रेस्टिंग लगा या फिर हाथियों के बारे में कहने के लिए आपके पास कुछ है तो हमें कमेंस में बताए हाथियों की दुनिया के इस मनोरम सहसिक कार्य में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद यदि आप भी हमारी तरह इन आकरशक प्राणियों से मोहित हो गए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाना और नोटिफिकेशन्स चालू करना न भूले ताकि आप हमारे साथ प्रकृतिके और अधिक आश्चनियों का पता लगाने का कोई मौका न चुके और हमेशा की तरह बेजिजख इस विसमेकारी यात्रा को अपने दोस्तों और साती प्रकृति प्रेमियों के साथ साजा करें आएए मिलकर प्रकृतिक दुनिया के रहसियों को उजागर करना जारी रखें और हमारे चारों और मौजूद सुन्दर्ता और विवित्ता को अपनाएं अधिक दिलचस्प विचित्रों और मनोरम सामगरी के लिए हमारे चैनल की सदस्यता लेना सुनिश्चित करें जो दिलचस्प तत्यों और ज्यान के लिए आपका पसंदीदा स्रोध है ऐसी दिलचस्प चीजों के बारे में और जानने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाना ना भूले अगली बार तक जिग्यासू बने रहें, जंगली बने रहें और प्रकृति के चमतकारों को हम सभी को प्रेरित करते रहने दें प्र॥ाट के चाई अज़ कि अजयरों के अ प्राफच पिते रहें di झाली क के ंता है